हाय फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे channel Hindi success point by Ranjana ma'am में एक बार फिर से स्वागत है। सभी के एग्ज़ाम पास में आने वाले हैं, जो भी संविदा की तैयारी कर रहे हैं, तो एक छोटा सा MOTIVATIONAL VIDEO मेरी तरफ से है आप लोगों के लिए। जब हम एग्ज़ाम के कि ये एग्ज़ाम हमारा हो, जल्दी से जल्दी सरकार के द्वारा करवाया जाए, हम सभी लोग इसी इंतज़ार में बैठे हुए थे। तो जब एग्ज़ाम हमारे आ गए हैं और धीरे-धीरे हमारे एग्ज़ाम की डेट भी हमारे नज़दीक आती जा रही है, तो क्या वो जुनून अब भी आपके पास है जो आपने फर्स्ट डे सोचा था कि नहीं, हमें इस देश के लिए एक बेहतर शिक्षक बनना है। यहाँ दो लाइनें मैंने आप लोगों के लिए लिखी हुई हैं। मान लो तो हार होगी, ठान लो तो जीत होगी। ये हमारा एक कॉन्फिडेंट लेवल होता है कि कहा जाता है एक रोगी जो होता है उसे ठीक करने में सिर्फ फिफ्टी परसेंट जो पार्ट होता है वो एक किसी डॉक्टर का होता है, लेकिन फिफ्टी परसेंट उसके अंदर का आत्मविश्वास होता है। यदि उसने मान लिया कि नहीं, कुछ भी हो उसे ठीक होना ही है, तभी वो मेडिसिन किसी डॉक्टर की काम कर पाएगी। और यदि वो ये मान के बैठ गया अब तो मैं ज़िंदगी भर ठीक नहीं हो सकता, तो वो डॉक्टर चाहे कितनी भी मेडिसिन उसके लिए कर ले, वो कितना भी इलाज करवा ले, वो ठीक नहीं होगा। जब तक उसकी विल पावर स्ट्रांग नहीं होगी वो ठीक नहीं हो सकता। इसी प्रकार से हमारे यहाँ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में कोई भी हमारी फील्ड हो, यदि हमने ठान लिया है कि हमें जीतना ही है तो आपकी जीत पक्की है। और यदि आप मान कर बैठ गए कि पता नहीं हमारा सिलेक्ट नहीं होगा, कि इस प्रकार से कि हमारा सिलेक्शन होगा नहीं होगा, हमें नहीं समझ में आता, तो यदि आप एक बार मान कर बैठ गए कि ठीक है सिलेक्शन हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो ठीक, लेकिन यदि आपने मान लिया नहीं मुझे सिलेक्शन चाहिए, मुझे टीचर बनना है, मुझे शिक्षक बनना ही है, तो आपकी जीत पक्की है। मान लो तो हार होगी, ठान लो तो जीत होगी। दो पंक्तियाँ और यहाँ लिखी हैं। अपनी कमियों के विरुद्ध संघर्ष ही जीवन है। तो आज जब आपका एग्ज़ाम आपके करीब है तो जो आपको आता है वो तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन जो कमियाँ रह गई हैं, जहाँ आपके वीक पॉइंट्स हैं, उनके लिए आपको संघर्ष करना है। ऐसा नहीं कि जैसे किसी भी सब्जेक्ट का कोई वीक पॉइंट है और आपने सोचा कि चलो इसमें से क्या है, एक या दो क्वेश्चन आएगा, इस पार्ट को मैं लीव कर देता हूँ। ऐसे करते करते आप करीब करीब ट्वेंटी फाइव परसेंट अपने टॉपिक्स को लेफ़्ट करते जाते हो, छोड़ते जाते हो और आप वहीं पर अपना सिलेक्शन रोक रहे हो। तो हमें अब क्या करना है, जब हमारा सिलेबस पूरा कंप्लीट होने पर आने वाला है तो हमें अपनी कमियों के विरुद्ध ही संघर्ष करना है। वही आपको सफलता दिलाएगा, वही आपकी सक्सेस होगा, वही आपकी कामयाबी होगी। तो जो जुनून आपका फर्स्ट डे था कि हमें ये सिलेक्शन करना है, अपना सिलेक्शन, मुझे सिलेक्ट होना है एनी how, उस जुनून को बरकरार रखिए, दिन रात मेहनत कीजिए, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, भरपूर नींद लीजिए, टाइम से आप अपने खाने पीने का ध्यान रखिए और आपकी तैयारी एक बेहतर तरीके से होगी। जो भी पढ़ें, जितना पढ़ें, परफेक्ट पढ़ें, हंड्रेड परसेंट वाला पढ़ें। ऐसा नहीं कि पढ़ लिया तो हमने सब कुछ, लेकिन आता कुछ नहीं है। तो बस यही एक छोटा सा मेरे, मेरी तरफ से आप लोगों के लिए MOTIVATION VIDEO है। तो आप अपनी तैयारी को बेफिक्र होके, टेंशन फ्री होके कीजिए। यदि जहाँ आपने टेंशन ले ली, वहाँ जो आपको आता होगा वो भी आप भूलते जाओगे। तो हमें टेंशन नहीं लेना, अच्छे से अपनी तैयारी को कंटिन्यू करना है और जो कमियाँ रह गई हैं उन्हें हमें सुधारना है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।